धारी स्टेशन के पास टनल 12 की ये Escape Tunnel है और इस Escape Tunnel में ज़बरदस्त तरीके से काम चल रहा है। Escape Tunnel इसलिए बनाई जाती है जिसमें मेन टनल के अंदर अगर कोई दिक्कत हो जाती है तो लोगों को बचाने का काम Escape Tunnel के जरिए किया जाता है। जो लंबी सुरंगें होती हैं उसमें इंटरनेशनल जो मानक हैं उनके हिसाब से आपको Escape Tunnel बनाना जरूरी होता है। टनल 12 की अगर हम बात करें तो धारी गांव के पास से ये नरकोटा के बीच में बनाई जा रही है। 7155 मीटर लंबी टनल है, लिहाजा इसके अंदर एक Escape Tunnel भी बनाई जा रही है और ये काम लगातार चल रहा है। हिमालय का ये क्षेत्र कहीं ना कहीं अलग-अलग एक्टिविटी लेकर आता है। ऊपर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से रॉक बोल्टिंग की गई है। रॉक बोल्टिंग कहीं ना कहीं चट्टानों को स्टेबलाइज करने के लिए की जाती है कि इसमें अगर लैंडस्लाइड की घटना ना हो, कोई मटेरियल ऊपर से ना गिर जाए, इस तरीके की पूरी सावधानी बरती जाती है। साथ ही में यहाँ पर पास में आप देख सकते हैं कि किस तरीके की विशाल नदी बह रही है। अलकनंदा की अगर हम बात करें तो अलकनंदा में पानी में बड़ा उतार चढ़ाव देखा जाता है। क्योंकि ये इलाका कहीं ना कहीं डैम का इलाका भी है, एक बांध बना हुआ है, लिहाजा नदी के अंदर काफ़ी पानी है। और यहाँ पर हम आपको आगे दिखा रहे हैं कि मेन टनल की तरफ अगर हम चलेंगे तो मेन टनल थोड़ा घूम कर है। यहाँ पर देश के अलग-अलग कोने से बड़ी संख्या में कामगार काम कर रहे हैं। जब इस तरीके का बड़ा प्रोजेक्ट होता है तो कहीं ना कहीं लोगों को रोजगार मिलता है। और हिमालय क्षेत्र की अगर हम बात करते हैं तो एक तरफ यूएसबीआरएल का प्रोजेक्ट चल रहा है, दूसरी तरफ अगर हम देखें तो ऋषिकेश कर्णप्रयाग के इलाके में 125 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन बनाने का काम जोर शोर से किया जा रहा है। और यहाँ इस, इस इलाके की अगर हम बात करें तो ज़मीन के अंदर भी हलचल है, तो उसके लिहाज से इसको कहीं ना कहीं जो तय मानक हैं उन्हीं के आधार पर बनाया जा रहा है। साथ ही साथ इस इलाके में आवाजाही की अगर हम बात करते हैं तो इस समय ज़्यादातर लोग रोड के ज़रिए ही आते हैं, क्योंकि जो रोड कनेक्टिविटी है वो अक्सर ये होता है कि अगर बारिश का वक्त है तो कहीं ना कहीं लैंडस्लाइड की वजह से आवाजाही प्रभावित होती है। तो आने वाले दिनों में जब पूरी तरह से ये रेलवे लाइन बन जाएगी तो यहाँ आना आसान होगा। 125 किलोमीटर लंबा ये सफ़र सिर्फ दो घंटे में पूरा हो जाएगा, ऐसा कहा जा सकता है। और जगह-जगह पर अगर हम देखें तो स्टेशन बनाने का भी काम चल रहा है। यहाँ पर मेन टनल है जिसको आप देख सकते हैं, साथ ही साथ आसपास का जो दृश्य है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं, किस तरीके की चुनौतियां हैं उनको भी आप यहाँ पर समझिए। और ये मेन टनल है। मेन टनल की अगर हम बात करते हैं तो मेन टनल आप देख सकते हैं, मेन टनल के अंदर भी काम चल रहा है। और जिस तरीके से हम हमने आपको दूसरी टनल्स दिखाई उसी तरीके का काम इसके अंदर चल रहा है और एन ए टी एम मेथड से ये काम किया जा रहा है। अभी टनल बनाने का काम चल रहा है, आने वाले दिनों में इसकी प्रोफाइलिंग की जाएगी और इसमें एक निश्चित क्षेत्र के अंदर, इसके अंदर हम कह सकते हैं पटरी बिछाई जाएगी, ब्रॉड गेज लाइन होगी। ब्रॉड गेज लाइन के लिए टनलिंग का काम जोर शोर से चल रहा है। तो यहाँ इस इलाके की अगर हम बात करें तो धारी से नरकोटा के बीच में ये काम किया जा रहा है। आने वाले दिनों की अगर हम बात करते हैं तो इसमें टारगेट दे दिया गया है 2024 तक इसको पूरा कर लिया जाना है। उसके बाद यहाँ पर तेज़ रफ्तार ट्रेनें चलेंगी। कैमरामैन हीरा मंडल के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, धारी गांव, टनल 12।